स्टूडेंट्स, आज मैं बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो डालने जा रहा हूँ। इस वीडियो में ये बताया जाएगा कि कैसे बड़े बड़े इंस्टीट्यूट जो है कोचिंग इंस्टीट्यूट्स की बात करी जाए, जो कि IIT के नाम पर या नीट के लिए क्वालिफाई करवाने का जो है प्रॉमिस करते हैं पेरेंट्स के साथ, और उनके साथ क्या हो रहा है ये आपको मैं पूरा का पूरा इस वीडियो में अब सारी चीज़ें मैं एक्सप्लोर करूँगा। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है, देखिए, जैसे ही आप आपका बच्चा टेंथ से प्लस वन में मूव करता है, प्लस वन में आते ही सबसे पहले यही दिमाग में क्वेश्चन आता है सबसे बड़ा कि बच्चे को कौन से इंस्टीट्यूट में कोचिंग दिलवाई जाए, बच्चे को हम कौन से बड़े इंस्टीट्यूट में भेजें जहाँ से हमारा बच्चा एक डॉक्टर या इंजीनियर बन जाए, IIT कर जाए, नीट कर जाए। लेकिन यहाँ से होता क्या है कि कोई भी बड़ा इंस्टीट्यूट जो है उसका फोकस किस तरफ है, वो बच्चे का जो बोर्ड का एग्ज़ाम है, प्लस वन जो बोर्ड होता है, इसकी बात कर रहा हूँ मैं। हालांकि ये प्लस वन का जो एग्ज़ाम है ना, ये स्कूल का एग्ज़ाम होता है, मतलब इसमें कोई भी जैसे सीबीएसई बोर्ड जो है कंडक्ट तो सीबीएसई ही कराता है, लेकिन ये स्कूल के तरफ से होता है। स्कूल का ही जो है एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो अपना एग्जामिनेशन जो उसका पैटर्न है उसके हिसाब से क्वेश्चन पेपर सेट करता है। क्या किसी बड़े इंस्टीट्यूट वाले को ये मालूम रहता है कि स्कूल में क्या चल रहा है, वो बच्चे को क्या पढ़ाए पढ़ाता है और वहाँ स्कूल में क्या पढ़ाया जा रहा है, और वहाँ पे स्कूल वाला टीचर उसका क्या कौन सा क्वेश्चन पूछने वाला है, बिल्कुल नहीं पता रहता, वो उसके टच में भी नहीं रहते। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि प्लस वन का बच्चा एनसीईआरटी तो करेगा ही, जो कि मोस्टली ये बड़े इंस्टीट्यूट हमेशा कहते हैं कि हम करवाते हैं, लेकिन बिल्कुल टच भी नहीं करते। और उसके बाद ये कहने के बाद भी एनसीईआरटी की बात तो हो ही गई, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ वो क्या है, वो ज़रा ध्यान से सुनिएगा। वो ये है कि जो भी स्कूल है आपके बच्चे का, उस स्कूल के प्रीवियस क्वेश्चन करना, जो कि मार्केट में बिल्कुल नहीं मिलते, वो कहीं नहीं मिलेंगे। उस स्कूल के प्रीवियस क्वेश्चन मतलब जो प्लस वन का बच्चा प्लस वन में हुआ है बच्चा जो आपका, उसके जो पुराने क्वेश्चन थे पहले के जो उस टीचर ने सेट किए थे, उन्हीं में से मुझे क्वेश्चन पेपर निकालता है वो। ये मेरा पर्सनल ऑब्जर्वेशन है, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ बड़ा अच्छा। एक बच्चा था जिसने टेंथ में 89.7% मार्क्स लिए टेंथ में, और उसके बाद वो बच्चा जो है किसी बड़े कोचिंग इंस्टीट्यूट में चला गया। बड़े कोचिंग इंस्टीट्यूट में जाने के बाद क्या हुआ कि उसका जब टेंथ का एग्ज़ाम हुआ तो उसके सिर्फ 62% मार्क्स आए।
तो पेरेंट्स को भी और बच्चे को भी लगा कि मैं 89.7% से बिल्कुल 62% पे आ गया हूँ, ऐसा कैसे हो गया। और एक बच्चा उसके साथ का, ये मैं पर्सनल एग्जांपल मैंने देखा है खुद, उसके साथ का एक बच्चा था, उसकी परसेंटेज आई थी जो वो टेंथ में 75 के आसपास थी, मतलब इस तरह से थी, 74 पॉइंट कुछ परसेंट थे, चलो मैं 75 लिख रहा हूँ टेंथ में। और इस बच्चे के जो प्लस टू में मार्क्स आए थे वो 92% आए थे, प्लस वन में, क्योंकि ये प्लस वन में हम बात कर रहे हैं, तो प्लस वन में 92% मार्क्स आए। ऐसा क्यों हो गया, दोनों में डिफरेंस क्यों आया? ऐसा इसलिए हुआ कि ये बच्चा जो बड़े इंस्टीट्यूट में था, मैं एग्जांपल लेता हूँ एलन आकाश, उन्होंने इसका बिल्कुल ध्यान नहीं दिया जिस स्कूल में ये जा रहा है उस स्कूल में क्या चल रहा है। इस बच्चे को, ये मैं पर्सनल अपनी बात कर रहा हूँ, इस बच्चे को मैंने क्या किया, उसके स्कूल के सारे के सारे प्रीवियस क्वेश्चन निकलवाए। यही नहीं, जितने भी प्राइवेट स्कूल्स हैं चंडीगढ़ के, या जो यूनियन टेरिटरी के जो मॉडल स्कूल्स हैं, जिनको मॉडल स्कूल बोलते हैं गवर्नमेंट के, उनके भी निकलवाए और सारे के सारे क्वेश्चन पेपर जो है बच्चों को करवा दिए क्लास में, और वैसे ही क्वेश्चन पेपर उनको मिला वहाँ पे, और वो बच्चे जो है इतना अच्छा परफॉर्म कर गए। अब ये देखने वाली बात है, जिस बच्चे का 62% रह गए सिर्फ 89.7 से या 90% कह लीजिए अप्रॉक्सीमेट, इतने रह गए, क्या वो बच्चा आगे जाके, आपका बच्चा जो है, क्या आपको लगता है कि वो बच्चा IIT में अच्छा करेगा या नीट में चला जाएगा? क्योंकि वो पहले से ही उसके जो एनर्जी है वो लो हो चुकी है, पहले से ही उसको अंदर से लग रहा है कि मैं तो बिल्कुल ऐसे रह गया हूँ ना, वो प्लस टू अच्छी करेगा। लेकिन जो बच्चा पहले कम था वो IIT में जा सकता है, नीट में भी जा सकता है, क्योंकि उसका मोराल, मोराल एकदम बूस्ट हो चुका है, उसको पता है कि मैं कर सकता हूँ। ये बहुत हो रहा है, आपको इससे बिल्कुल अलर्ट रहने की ज़रूरत है। ये मेरा ऑब्जर्वेशन है, मैंने खुद पर्सनली देखा है ये। हम तो एनसीईआरटी भी क्लास के अंदर करवाई जाएगी, और सिर्फ एनसीईआरटी नहीं, सबसे ज़्यादा जो प्रेशर रहता है वो रहता है स्कूल के जो क्वेश्चन पेपर हैं। ये बहुत ज़रूरी बात मैं कह रहा हूँ, स्कूल के जो प्रीवियस क्वेश्चन पेपर हैं, क्वेश्चन पेपर्स, ये बहुत ज़रूरी हैं। कोई इंस्टीट्यूट में दावे से कह सकता हूँ ये काम नहीं करता, देखना आपका बच्चा क्या कर जाएगा। ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ है। अब मैं प्लस टू पे आ जाता हूँ सीधा। जब बच्चा प्लस टू में आता है प्लस वन से, तो क्या होता है पता, उसमें भी यही होता है कि हम किसी बड़े इंस्टीट्यूट में जाते हैं, वहाँ पे मैं बताता हूँ अब क्या हो रहा है। वहाँ पे प्लस टू का जो बोर्ड का एग्ज़ाम है उसको इग्नोर करा जाता है। इसमें भी एनसीईआरटी का रोल रहता है जो कि नहीं करवाई जाती। सिर्फ एनसीईआरटी का रोल नहीं रहता, इसमें जो है प्रीवियस क्वेश्चन का इसमें भी रोल है। इसमें प्रीवियस क्वेश्चन जो है वो प्रिंटेड आते हैं, मतलब मार्केट में मिल जाते हैं।
उनको टेन ईयर्स बोलते हैं। ये क्वेश्चन पेपर जो है इनको टेन ईयर्स के नाम से आप जानते हैं सभी। ये मार्केट में मिल जाते हैं, लेकिन प्लस वन के कभी नहीं मिलते, क्योंकि वो स्कूल का होता है, वो तो प्रिंट में आएंगे नहीं। अब ये जो है मैं एक एग्जांपल देता हूँ आपको, सबसे बड़ा, आप एग्जांपल से समझ आओगे बड़े अच्छे से। ये देखिए, ये मेरे पास एक पब्लिकेशन का पड़ा है, इसके इसके ऊपर लिखा हुआ है, ये देखिए C B S E chapter wise topic wise ten years, ये देखो टेन ईयर्स सॉल्व पेपर्स, ये थर्टीन से ट्वेंटी टू तक है और ये एडिशन मेरे पास है टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री का। ये फिजिक्स का है, लेकिन सारे सब्जेक्ट्स में आते हैं। ये करने चाहिए उसी जैसा कि चैप्टर शुरू हो रहा है क्लास में उसी वक्त करने चाहिए। और एक बात और है, हमें सिर्फ ये तो कर ही लिया, एक और बुक आती है जो कि दोनों में आती है, प्लस वन में भी और टू में भी। प्लस वन उसका नाम है N C R T, N C E R T exemplar. ये जो बुक है ये प्लस वन की भी है सभी सब्जेक्ट्स में, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स बायो सब में, और ये प्लस टू की भी है, N C E R T exemplar. ज़रा मुझे बताइएगा कि किसी ने आपको इसका नाम बताया? ये एन सी ई आर टी की ज़रा गाइडलाइंस दी गई हैं, ये N T national testing agency जो है वो कहती है। अरे कई बच्चे आपने देखा होगा बिना कोचिंग IIT में जा रहे हैं, वो इनको फॉलो कर लेते हैं बस। कोई नीट में एम्स में जा रहे हैं, नीट क्वालिफाई कर रहे हैं, वो कैसे कर पा रहे हैं? क्योंकि ये चीज़ें जो मैं आपसे कह रहा हूँ ये पर्सनल देखी हुई हैं और मेरे पास बहुत सारे एग्जाम्पल भी हैं इनके, यहाँ के भी हैं, बाहर के और दूसरी स्टेट्स के भी हैं। अब देखिए एक और किताब बड़ी फेमस है जिसका बहुत नाम है, पूरे इंडिया में चलती है, मैं पर्टिकुलर फिजिक्स की बात कर रहा हूँ। उस किताब का नाम है एच सी वर्मा, ये ऑथर का नाम है, IIT कानपुर के हैं ये प्रोफेसर। तो इनकी किताब बहुत चलती है। ये बुक जो है दोनों में, प्लस वन में भी और प्लस टू में भी है, प्लस वन में भी है और प्लस टू में भी है। इस किताब को शुरू से ही बच्चे को करवाना चाहिए। मैं देखता हूँ आपका बच्चा कैसे नहीं क्वालिफाई करेगा बड़े बड़े एग्जाम। ये देखिए मैं थोड़ा सा दिखा देता हूँ, ये है आपका, ये ये प्लस वन के लिए, यहाँ पे प्लस वन लिखा हुआ है, और जो प्लस टू की आती है, मतलब वॉल्यूम इसके दो आते हैं, एक प्लस वन के लिए होती है, एक प्लस टू के लिए होती है। ये दूसरा वॉल्यूम है प्लस टू के लिए। इसकी एक्सरसाइज करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब देखिए ये मैंने आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें बता दी जो कि बड़े इंस्टीट्यूट में नहीं होती। अगर होती होती ना तो एक क्वेश्चन पूछता हूँ आपसे मैं, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन, आप आंसर देना ज़रूर मुझे। तीस फोटो लगा दिए बच्चों के और थाउजेंड बच्चा उनके पास आ रहा है, इतने फ़ोटो दिखा दिए पेपर में कि ये बच्चे हमारे सेलेक्ट हो गए, कितने परसेंट रिजल्ट हुआ? अब खुद समझदार है, परसेंटेज निकाल लेना। थाउजेंड में से थर्टी स्टूडेंट्स, बल्कि मैं थोड़े से ज़्यादा बता रहा हूँ, यहाँ थाउजेंड नहीं आते, यहाँ फाइव थाउजेंड के आसपास आ जाते हैं बच्चे एक एक इंस्टीट्यूट में। तो आप बताइए उनका रिजल्ट कितना है। कई बार ऑब्जर्वेशन पाया गया है, ये देखा गया है, ऑब्जर्वेशन ऑब्जर्व किया गया है, एक परसेंट भी रिजल्ट नहीं रहता उनका। तो आपके बच्चे का क्या बना? ठीक है, थोड़े से बच्चे निकल गए जिन्होंने ये कर लिया, पर्सनली कर लिया, टेन ईयर्स कर लिए, प्रीवियस क्वेश्चन कर लिए, एस सी वर्मा किताब कर ली। ये बड़े इंस्टीट्यूट बिल्कुल नहीं करवाते, इनमें तो ये ईगो है कि हम उनसे ही बेटर हैं। वो एन सी नहीं करवाते, हम उनसे बेटर हैं जी, हम एन को नहीं मानते, हम एग्जाम्पलर नहीं कराते एन का, हम उनसे बेटर हैं। प्रीवियस क्वेश्चन का तो मतलब ही नहीं, प्लस वन का बच्चा सबसे ज़्यादा ख़राब होता है। ये आज मैं आपको बड़ी, बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, अभी इतना बड़ा मैं आपको बात बता रहा हूँ। हाँ, आप मेरे से बात करना चाहते हैं इस बारे में तो मैं आपको एक नंबर दे रहा हूँ, ये मेरा पर्सनल नंबर है, seven six nine six nine four three five two one. इस नंबर पे आप मेरे से बिल्कुल बात कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। मैं आपको पूरी की पूरी बातें एक्सप्लोर एक्सप्लोर करूंगा जो आज बड़े इंस्टीट्यूट के द्वारा जो बच्चों को ख़राब किया जा रहा है, मैं यही कहूँगा, क्योंकि ये मैं रिजल्ट नहीं मानता। थर्टी में स्टूडेंट सेलेक्ट हो रहे हैं सिर्फ थाउजेंड में से और उनके फ़ोटो अखबार में दिखाए जा रहे हैं, बाकी स्टूडेंट कहाँ गए? ये जो चीज़ें हो रही हैं। और प्लस वन में क्यों बच्चा आपके सामने एग्जाम्पल होंगे कि इतनी परसेंटेज लेने वाला सीधा सिक्सटी टू परसेंट पे कैसे आ गया। तो डियर पेरेंट्स और स्टूडेंट्स, अभी भी वक्त है, मैं बहुत अच्छी बात बोल रहा हूँ, आप एक बार इस फ़ोन पे कॉल लगाइए, मैं आपको सजेस्ट करूँगा, बाकी आपने डिसीजन लेना है। ओके, thank you ji.